बॉलिवुड में हैरत अंगेज कारणा में होते रहे हैं राजे श्कन्ना की वज़े से दो सूपर स्टार्स का दिल तूट गया था एक शशी कपूर और दूसरे धरमेंद्र जी हाँ महान फिल्मेकर रिशिकेश मुखर जी न ठान लिया था कि अपनी एक बहुती मरम सपर्शी समेधन शिल स्क्रिप्ट के लिए शशी कपूर को वोच चुने लेकिन जिस दिन फिल्म की शूटिंग शुरू होनी थी उसे दिन शशी कपूर को मना कर दिया गया उन्हें फाइनल करने के बाद मना किया और शशी कपूर इतने खफा हुए कि आगे जाकर कभी रिशिकेश मुखर जी के साथ काम ही नहीं किया दूसरे एक्टर है यह मैन अफ बॉलिवोर्ड धरमेंद्र रिशिकेश मुखर जी ने धरमेंद्र साथ से पूरी स्क्रिप्ट बाटी और कहा कि धरमेंदू हम इस फिल्म के लिए काम करेंगे और तुम ही ये रोल निभाओगे धरमेंद्र साथ बड़े ही रोमांचित थे लेकिन धरमेंद्र को भी इस फिल्म से रिजेट कर दिया गया और चुना गया राजेश खन्ना को फिल्म आनंद आनंद के आनंद सेगल बने राजेश खन्ना शशी कपूर और धरमेंद को रिजेक्ट करने के बाद रिशिकेश मुहरजी को लगा इस किरदार के लिए राजेश खन्ना से अच्छा अभिनेता कोई और हो ही नहीं सकता तो फिल्म आनंद ने बहुत से कीर्दिमान स्थापित किये और राजेश खन्ना की अमर पहचान बनी ये फिल्म पर ये कहानी छीपी रही कि शशी कपूर और धरमेंदर इस फिल्म के लिए चुने गए और रिजेक्ट कर दिये गए एसी और भी बड़ी जबर्दस दास्ताने सिर्फ और सिर्फ पेश्ट्री रिपोर्टर पर सब्सक्राइब करें पेश्ट्री रिपोर्टर